भाजपा परेशान इसलिए है कि अब लड़ रही है मोकामा, अब मोकामा में बाप बाप कर रही है, कभी chirag paswan जी को जाकर करके गोड़ पकड़ रही है, सरनम गच्छामी हो रही है। जो भांग खा के सोएगा वही ना भाजपा के बुलाए पर जाएगा जी। पता नहीं है कि वहाँ जा कर के हम क्या करेंगे। भाजपा जिनके जिनके बारे में आपका इशारा है, उनके पिता को किस तरह से बेआबरू करके मूर्ति को बिगा है पता नहीं है क्या? एक भी बाजार का बनिया ये आरोप नहीं लगा सकता है। कोई है, हम तो चुनौती देते हैं संजय जायसवाल जी को कि एक बाजार के बनिया को खड़ा करके कहिए, जो कहे कि हमको अनंत सिंह ने धमकी दी है, वो मनहूस शाम है, शाम कैसे भूल सकती है बिहार की जनता, देश की जनता? जब रामविलास पासवान जी की प्रतिमा को किस तरह से पैलों की तरह रौंद रही थी पुलिस। अब रविशंकर मेंटली तौर पर अभी थोड़ा इधर इधर उधर चल रहा है। एक तो केंद्रीय मंत्रिमंडल से गए, 2024 में जाएंगे, वहाँ से भी हारेंगे, बौखलाहट में है। नीतीश कुमार जी को चोट है, अमित शाह जी आ रहे हैं क्या? नड्डा आ रहे हैं क्या? प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं क्या? तो ये छोट पूंजियन नेता जो भाजपा के हैं, उसके लिए जाने की जरूरत है नीतीश कुमार जी को।
बिहार के दो सीटों पे उपचुनाव हो रहे हैं, मोकामा और गोपालगंज, लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार महागठबंधन के प्रत्याशियों पे आरोप लगा रही है। मोकामा के पूर्व विधायक अनंत सिंह पे कल BJP के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने आरोप लगाया कि जेल से वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मोकामा की जनता को डरा रहे हैं और अपने पक्ष में वोट देने की बात कर रहे हैं। वहीं मोहन गुप्ता पर भी उन्होंने आरोप लगाया है कि शराब के मामले में उन पर आरोप है, उन पर केस है, लेकिन उन्होंने चुनाव आयोग से अपनी जो केस है उसको छुपाया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के प्रखर प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव हैं। शक्ति जी, BJP प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल आरोप लगा रहे हैं अनंत सिंह पे, मोहन गुप्ता पे, किस तरीके से देख रहे हैं?
BJP हताश है, दोनों जगहों पे BJP चुनाव हार रही है, चाहे गोपालगंज हो या मोकामा। भारतीय जनता पार्टी प्रतिदिन कोई नए एक सवाल लेकर के सामने आती है। जब जब रोज जब अपने हालात को देखती है क्षेत्रों में, एक नया सवाल लेके आती है। कभी मोहन गुप्ता जी पर, लेकिन अपने अंदर नहीं झांकती है कि भाजपा के ही प्रत्याशी जो अभी हैं उनके जो नहीं रहे उन पर कई तरह के आरोप थे शराब के मामले में। अब वो सवाल हम सामने नहीं खड़ा करना चाहते, क्योंकि ये हमारी संस्कार में नहीं है, हम इन चीज़ों से दूर रहते हैं। फलना नहीं जा रहे हैं, मुख्यमंत्री नहीं जा रहे हैं, तो ललन सिंह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष पहुंचे हुए हैं। नीतीश कुमार जी को चोट है, अमित शाह जी आ रहे हैं क्या?
नड्डा आ रहे हैं क्या? प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं क्या? तो ये छोट पूंजियन नेता जो भाजपा के हैं, उसके लिए जाने की जरूरत है नीतीश कुमार जी को। अरे राष्ट्रीय अध्यक्ष जनता दल यू जब पहुंच गए तो टुटपुंजिया नेता कौन BJP में है जिसकी अपनी 150 वोट की ही पकड़ है अपनी किसी क्षेत्रों में? हजार पाँच सौ वोट बदलने की ताकत किसी एक नेता में का नाम बताइए तो BJP में तो जाके बदल दे। है किसी में ताकत, नैतिक बल है? असल भाजपा परेशान इसलिए है कि अब लड़ रही है मोकामा, अब मोकामा में बाप बाप कर रही है, कभी chirag paswan जी को जाकर करके गोड़ पकड़ रही है, सरनाम गच्छामी हो रही है। भाजपा की ये हाल है, राष्ट्रीय पार्टी, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा, अब बिहार में chirag paswan जी को पैर पकड़ रही है कि चलिए जरा चुनाव प्रचार करने के लिए, वो जाने के नाम ही नहीं ले रहे हैं, क्योंकि हालात से वो भी अवगत हैं।
आप कह रहे हैं जाने के नाम नहीं ले रहे हैं और संजय जायसवाल कह रहे हैं कि इकतीस और एक को उनकी चुनावी सभा है।
संजय जायसवाल जिनके बारे में जो करना है कर लें। अब एगो जरा बात बताइए, सौ को सब मिलिए कि क्या शिकार कर लेंगे? क्या संभव है? जो जाएंगे अपनी प्रतिभा गवा देंगे। दोनों जगहों पे बता देते हैं, आपने शुरू में आपको कहा था हमने कि सात पार्टियों का गठबंधन है, अस्सी फीसदी मतदाता महागठबंधन के पक्ष में है। प्रतिदिन एक नया षड्यंत्र रचती है भारतीय जनता पार्टी, कभी न जाने का आरोप लगाती है, कहीं भाजपा जब जब चल जाती है जदयू राष्ट्रीय चल जाते हैं तो कभी आरोप लगावेगा कि और बिगड़ गया जाने से। तो ये बौखलाहट का प्रतीक है। कौन क्षेत्र है भाई मोकामा में जहां पर भाजपा की अपनी पकड़ है? बेलछी हो, मोकामा हो, कहाँ है जरा बता तो दे, पंडार है कहाँ, कौन प्रखंडों में है जरा बता तो को दे हमको। अरे बाजार में जो इनका परंपरागत वोट है वो तो वोटे नहीं इनके पास है। हाँ, जो वोट का समीकरण है महागठबंधन के पास, जिसके बलबूते ये स्वांग रचते हैं, फर्क नहीं पड़ता है, माफ करिएगा। ऐसे ही अपने महागठबंधन अपने बलबूते पचास हजार से ऊपर जाएगी, चुनाव जीतेगी।
अनंत सिंह को लेकर भी आरोप लगाया कि जेल से वो लगातार Whatsapp कॉल और वीडियो कॉल के जरिए बाजार की जनता को धमका रहे हैं और कह रहे हैं कि अभी दो दुकान लूटे गए हैं, अगर वोट नहीं दोगे तो पूरा बाजार लूट लिया जाएगा।
एक भी बाजार का बनिया ये आरोप नहीं लगा सकता है। कोई है, हम तो चुनौती देते हैं संजय जायसवाल जी को कि एक बाजार के बनिया को खड़ा करके कहिए, जो कहे कि हमको अनंत सिंह ने धमकी दी है, क्या बताइए भला हो, इतना दिन में धमकी धमकी दे रहे हैं। हार देख करके क्या क्या ये आरोप लगाएंगे। एक दो को तो यहाँ जो माफ करिएगा प्लेटफार्म जो है, न जाने किस बात की कसम खाई है, उसको बिहार से कोई मतलब ही नहीं है। बिहार में बवेला हो, इसका इंतजाम कैसे हो, वही काम कर रही है वो इन दिनों, नंबर लेकर के, नंबर लगा कर करके, भगवान जाने उसके बारे में कई हमारे लोग भी बोल चुके हैं। तो कहीं आप दूर दूर तक आप दिखाई देखी दीजिएगा तो कहीं दिखाई आपको नहीं पड़ेगी। और अनंत सिंह जी का जीत तो बड़े पैमाने पर होना है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
अच्छा, chirag paswan अगर जाते हैं तो क्या आप लोगों को डैमेज करेंगे? क्योंकि वोट तो वो उनका भी है कहीं ना कहीं।
जो जाएगा भाजपा के पक्ष में अपना बिगाड़ लेगा, आने वाला कल बर्बाद कर लेगा, क्योंकि वहां जाने ना आने से कोई फायदा होने वाला नहीं है, बल्कि अपनी प्रतिभा को मिट्टी में मिलाना है, बचा खुचा चीज तो वहीं जाना है। जो जाएंगे मिल मिट के आएंगे, वहीं से उनका अगला भविष्य भी लिखा चल जाएगा जो जाएंगे।
लेकिन उनके नेता ये भी कह रहे शक्ति जी कि हमें इसकी जानकारी नहीं है, संजय जायसवाल ने क्यों इस तरीके का बयान दिया, क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, इसकी हमें जानकारी नहीं, हमारे नेता ने अभी तक हमें कोई दिशा निर्देश नहीं दिया है।
अच्छा, भांग खाएगा वही ना जाएगा, जो भांग खा के सोएगा वही ना भाजपा के बुलाए पर जाएगा जी। पता नहीं है कि वहां जा कर के हम क्या करेंगे। भाजपा जिनके जिनके बारे में आपका इशारा है, उनके पिता को किस तरह से बेआबरू करके मूर्ति को बिगा है पता नहीं है क्या? वो मोकामा के लोगों को किसी के व्यक्ति के निर्णय ले लेने से समाज बदल जाता है क्या? संभव है? कतई संभव नहीं है। वो कैसे भूल सकता है? वो वो मनहूस शाम है, शाम कैसे भूल सकती है बिहार की जनता, देश की जनता? जब रामविलास पासवान जी की प्रतिमा को किस तरह से पहलों की तरह रौंद रही थी पुलिस, वह भी BJP की पुलिस, अमित शाह जी की पुलिस। अगर ये पासवान भूल जाएगा तो अपने पुरखों के साथ ना अपमान होगा।
अच्छा, पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने कहा, रविशंकर प्रसाद कह रहे हैं कि नीतीश कुमार इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि दोनों सीट हम हार रहे हैं और राजद से वो नाराज़ चल रहे हैं, क्योंकि tejashwi yadav लगातार एक्शन मोड में दिख रहे हैं, लगातार डॉक्टरों को बर्खास्त कर दे रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से मुख्यमंत्री नाराज़, इसलिए चुनाव प्रचार नहीं के लिए जा रहे
अब रविशंकर मेंटली तौर पर अभी थोड़ा इधर इधर उधर चल रहा है। एक तो केंद्रीय मंत्रिमंडल से गए, 2024 में जाएंगे, वहाँ से भी हारेंगे, बौखलाहट में है, नहीं जा रहे हैं। इसलिए अमित शाह नहीं आ रहे हैं कि उनका आभा मिट्टी मिल जाएगा। अमित शाह इसलिए आ रहे हैं। अमित शाह अमित शाह आ रहे हैं, पहलवान हैं जो तो नहीं आ रहे हैं, जिताओ मशीन तो आ नहीं रहे हैं, और नहीं आ रहे हैं नड्डा जी भी, वो भी नहीं आ रहे हैं। प्रधानमंत्री तो पहले ही मना कर दिया। अब बताइए कि सब राह चले लोगों से मोकामा जीता जाता है चुनाव जी। सब राह चले लोग ना है भाजपा के अंदर में, क्या वजूद है जी?
सब तो परजीवी है। किसकी क्या राजनीतिक हैसियत है? किसके पास है दस ठो वोट बता दीजिए। जो लोग बोल रहे हैं पहचानता भी है चेहरा बढ़िया से इन लोगों को।
अच्छा, एक अंतिम सवाल लूंगा, मोहन गुप्ता को लेके एक तारीख को कोर्ट जा रहे हैं भाजपा के कई नेता।
भाजपा भाजपा कोर्ट ही जा सकती है। भाजपा का अंतिम विकल्प ही कोर्ट है। भाजपा जनता की अदालत में कभी नहीं जीत सकती है। भाजपा जब जाती है तो कोर्ट में जाती है और यही कारण है कि देश के अंदर में आज सवाल खड़े हो रहे हैं।
शक्ति सिंह यादव थे जिन्होंने कहा है कि दोनों सीटों पे जीत हमारी तय है, इसीलिए भाजपा बौखला गई है और इसीलिए चिराग पासवान के आगे नतमस्तक हो रही है। वहीं उन्होंने कहा है कि कोई भी चले जाए, चाहे वो मोकामा हो चाहे गोपालगंज, उन्हें हार का सामना करना पड़ेगा। और वहीं अनंत सिंह को लेकर भी इन्होंने कहा है कि हार की बौखलाहट में BJP इस तरीके के हरकंडे अपना रही है, लेकिन इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। दोनों सीटों पे जीत हमारी ही तय है। फिलहाल खबरों में बने रहेगा। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।